Hello students, this is Vishnu Sharma again. आज हमारा कंजंक्शन का पार्ट फोर हम पढ़ेंगे। हमने पिछले तीन पार्ट में लगभग चार से पाँच कंजंक्शन कवर किए हैं और उनके एग्जाम्पल्स करे हैं। आज हम पढ़ेंगे अनटिल, टिल और अनलेस का प्रयोग। अनटिल, टिल और अनलेस का प्रयोग सेंटेंस में कैसे करना है ये हम पढ़ेंगे। तो देखें आप, अनटिल की जो स्पेलिंग है उस पर ध्यान दें थोड़ा सा, याद रखें टी आई डबल एल नहीं आना चाहिए, सिंगल एल का यूज़ हम करते हैं, U N T I L until. काफ़ी बार एग्जाम्स में देखा गया है U N T I double L का यूज़ किया जाता है, ठीक है, जिसको कि एरर पार्ट में दिया जाता है, इसका ध्यान रखना है। बहुत कॉमन और बहुत शानदार एरर है, ठीक है। बात करते हैं अनटिल, टिल और अनलेस की। तीनों कंजंक्शन है, तीनों कंडीशन बेस्ड कंजंक्शन है, तीनों का अर्थ सेम होता है जब तक कि नहीं, जब तक कि नहीं। अच्छा, नहीं बोल रहा हूँ मैं, इसका मतलब है कि तीनों कंजंक्शन जो है, तीनों कंजंक्शन जो है कैसे कंजंक्शन है, नेगेटिव कंजंक्शन है। यानी हम ऐसे कह सकते हैं कि सर तीनों कंजंक्शन अगर पहले से ही नेगेटिव हैं तो आप याद रखेंगे कि किसी भी सेंटेंस में दो नेगेटिव का प्रयोग एक साथ नहीं किया जा सकता। ऐसा मान लो कि सर एक साथ दो जीरो का प्रयोग इंग्लिश में नहीं हो सकता, यानी दो नेगेटिव्स का प्रयोग नहीं कर सकते। इसलिए हमें याद रखना है कि सर इन तीनों कंजंक्शन को नेगेटिव मानते हुए इनके तुरंत बाद, यानी जस्ट इनके आगे की तरफ, यानी जैसे जहाँ अनटिल लगाओ उसके बाद जो ये वाक्य होगा यहाँ पर, इस वाक्य में वर्ब के बाद किसका प्रयोग नहीं होना चाहिए, नॉट का प्रयोग नहीं होना चाहिए। यानी वाक्य कैसा बनेगा, पॉजिटिव, लेकिन मीनिंग अपने आप में कैसा देगा, नेगेटिव मीनिंग देगा। ठीक है, ये बात क्लियर हुई। उसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन, सबसे पहले टिल का प्रयोग। टिल क्या होता है सर? टिल का अर्थ भी क्या होता है, जब तक कि नहीं। ठीक है, टिल से सेंटेंस की शुरुआत नहीं हो सकती, इसका याद रखेंगे। टिल से सेंटेंस जो है स्टार्ट नहीं हो सकता। ठीक है, टिल से हम किसी भी वाक्य को स्टार्ट नहीं कर सकते। तो क्या होगा सर, क्यों क्यों स्टार्ट नहीं कर सकते? क्योंकि इसका प्रयोग टाइम कंडीशन के लिए होता है। और याद रखेंगे इसका प्रयोग फिर करना कहाँ है, दोनों वाक्यों के बीच में कर सकते हैं। दोनों वाक्यों के बीच में आप टिल का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो फिर सर फिर टिल के स्थान पर क्या आएगा, यदि वाक्य में टिल दे दिया जाए सबसे पहले तो हमें सही कैसे करना है, तो आप याद रखेंगे ऐसा होने पर, ऐसा होने पर टिल के स्थान पर किसका प्रयोग करेंगे हम, अनटिल का प्रयोग करेंगे। ऐसा होने पर टिल के स्थान पर किसका प्रयोग किया जाएगा, अनटिल का प्रयोग किया जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं सर, अनटिल का प्रयोग कैसे होता है।
अंटिल का प्रयोग, अंटिल का अर्थ भी क्या होता है? जब तक कि नहीं। तो वाक्य के प्रारंभ में और दोनों वाक्यों के बीच में दोनों स्थान पर आप अंटिल का प्रयोग कर सकते हैं, जबकि टिल का प्रयोग केवल दोनों वाक्यों के बीच में होता है। याद रहने वाली बात यह है, अंटिल का प्रयोग दोनों वाक्यों के बीच में प्रारंभ में कर सकते हैं, जबकि टिल का प्रयोग वाक्य के प्रारंभ में नहीं, दो वाक्यों के बीच में करना है। अगर प्रारंभ में टिल आ रहा है तो टिल को एरर मानकर हमें टिल के स्थान पर किसका प्रयोग करना चाहिए? अंटिल का प्रयोग करना चाहिए। यहाँ तक I think हमें बात क्लियर हो गई होगी। उसके बाद हम देखते हैं कि सर आगे क्या बात है। आगे बचा हमारा अनलेस। तो थोड़ा सा हमारे साथ समस्या है अनलेस और अंटिल में, यहीं से सबसे ज़्यादा प्रश्न हमें देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में। तो याद रखेंगे अनलेस और अंटिल, यहाँ भी अर्थ तो सेम ही है, तीनों का अर्थ सेम ही है, फिर यूसेज दोनों का अलग अलग है। अनलेस का प्रयोग हम सामान्य परिस्थिति में उस समय करते हैं जब दिया गया जो वाक्य है उसमें जो काम सामने वाला हमें बता रहा है या जो शर्त सामने वाला हमें दे रहा है, वो शर्त हमें बार-बार कार्य करने पर वो शर्त पूरी हो रही हो, वो कार्य बार-बार करने पर पूरा हो रहा हो, तब जाके उस कार्य को पूरा करना बताने के लिए उस शर्त के लिए हमें किसका प्रयोग करना है? अनलेस का प्रयोग करना है। किसका प्रयोग करना है? अनलेस का प्रयोग करना है। और दिया गया कार्य या सामने वाले ने जो शर्त हमें दी है वो शर्त एक ही बार में, एक ही बार में, एक ही समय में, एक ही बार में या एक ही समय में, एक ही समय में काम करने पर पूरी हो रही हो तो हमें किसका प्रयोग करना है सर? अंटिल का प्रयोग करना है। मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है एग्जाम में कि तीनों कंजंक्शन Until, Till, Unless हमें पता है नेगेटिव है, इनके तुरंत बाद नॉट नहीं आना चाहिए। साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि इन तीनों कंजंक्शन के तुरंत बाद वाले वाक्य में हम विल और शैल का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तीनों के बाद वाले वाक्य में विल और शैल का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं। तो सर किसका प्रयोग होगा, कौन से टेंस में वाक्य बनेगा? इनके साथ आप कौन से टेंस में वाक्य बना सकते हैं? प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट सिंपल यानी we one और डू या डज, इस तरह की वर्ब से वाक्य बना सकते हैं। पास्ट सिंपल वर्ब की सेकंड फॉर्म या डिड, इस तरीके से वाक्य बना सकते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है। कोई और टेंस आ रहा है, विल शैल आ रहा है, तो हमें यहाँ पे एरर मानना है यानी गलती माननी है। तो हमें तीन चीज़ें क्लियर हुई कि सर टिल का प्रयोग जो है दोनों वाक्यों के बीच में करना है, प्रारंभ में नहीं करना है। अंटिल का प्रयोग दोनों जगह हो सकता है और अनलेस का प्रयोग भी दोनों जगह हो सकता है। बस अनलेस और अंटिल में फ़र्क ये है कि जो कार्य सामने वाला हमें दे रहा है वो कार्य बार बार करने पर पूरा हो रहा हो, वो शर्त बार बार काम करने पर पूरी हो रही हो, तो अनलेस का प्रयोग करेंगे उस शर्त से पहले। और अगर एक ही समय में एक ही बार काम करने पर पूरा हो रहा है वो वाक्य, वो कार्य, वो शर्त, तो हमें किसका प्रयोग करना है सर? अंटिल का प्रयोग करना है। I think यहाँ तक हमारी बातें क्लियर हो रही होगी। उसके बाद हम बात करते हैं आगे एग्जाम्पल्स की कि सर कैसे समझेंगे एग्जाम्पल्स के तरीके से हमें बताइए। तो इसके लिए हम समझेंगे पहला वाक्य देखें। अगर हमारे एग्जाम में ऐसा वाक्य आ जाए कि टिल I return home, कि यार जब तक कि मैं घर नहीं आया, my mother did not take lunch, मेरी माता ने क्या नहीं किया, लंच नहीं किया।
हम देखेंगे टिल के बाद एक तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म से वाक्य बन रहा है, यानी will shall नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, नॉट भी नहीं है। इसके बाद देखो सब्जेक्ट है, वर्ब है, यहाँ पर नॉट दिखाई नहीं दे रहा है तो नॉट वाली गलती भी नहीं है। तो सर फिर क्या गलती है? हमने पढ़ा कि सर टिल से वाक्य प्रारंभ नहीं होना चाहिए, ऐसा होने पर टिल के स्थान पर किसका प्रयोग कर देंगे? अनटिल। अनटिल और अनलेस का प्रयोग <coughs> कब होता है? जब हमें देखना हो कि यार काम बार बार करने पर पूरा हो रहा हो तो अनलेस, एक बार में हो जाए तो अनटिल। वाक्य पढ़ के देखें आप अनटिल क्यों सही है, क्योंकि आई रिटर्न होम, कितनी बार मैं घर आऊँगा, ये सोचें आप, अनटिल I return home कि जब तक कि मैं घर नहीं आया, कितनी बार मैं घर नहीं आया, एक ही बार तो आऊँगा, ये कंडीशन कितनी बार में पूरी होगी? एक बार, कि यार जब तक कि मैं एक बार घर नहीं आ गया मेरी माता ने, मेरी माँ ने लंच नहीं किया, ठीक है, इसलिए हमें यहाँ अनटिल का प्रयोग करना है। अनटिल you study hard, अब ध्यान दें आप, यू हमारे सेंटेंस का क्या हो गया? सब्जेक्ट, स्टडी करना वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी प्रेजेंट सिंपल से वाक्य बना रहा है सामने वाला कि यार जब तक कि तुम पढ़ाई नहीं करते, पढ़ाई कैसे? वेरी हार्ड, बहुत अच्छे से पढ़ाई नहीं करते, you can not pass this year's exam, कि तुम इस साल का एग्जाम पास नहीं कर सकते जब तक कि तुम ढंग से पढ़ाई नहीं करते, ठीक है बात। अच्छा आप मुझे बताएँ कि आपको जो एक काम दिया गया है पढ़ाई करने का, बहुत हार्ड से मेहनत से पढ़ाई करने का, ये काम आप एक समय में पूरा करेंगे, इसके लिए अभ्यास करना पड़ेगा, बार-बार काम करना पड़ेगा। तो जिस काम के लिए बार-बार काम करना पड़े, जिस शर्त को पूरी करने के लिए बार-बार काम करना पड़े, वहाँ पर अनलेस का प्रयोग होगा और एक बार में काम हो जाए, जैसे यहाँ घर आने का काम था तो अनटिल का प्रयोग हो रहा था। अगला देखें, अनलेस you do not, देखो हमारे पास क्या आ गया, do not आ गया, क्या आ गया, do not आ गया। तो हमें तो पता है कि सर हमें अनलेस अनटिल टिल के साथ वाले वाक्य में नॉट का प्रयोग नहीं करना है। तो याद रखेंगे जब हम नॉट हटाएंगे तो डू भी हटेगा, नॉट हटाएंगे तो क्या हटेगा, डू भी हटेगा, ठीक है। चलो इसको थोड़ा सा मैं क्लियर करता हूँ कि नॉट हटाएंगे तो डू कैसे होगा, ध्यान दें। जैसे मैंने बोला कि यार I love music, ठीक है, I love music, I think दिखाई नहीं दे रहा होगा, थोड़ा सा अपन पेज चेंज कर लेते हैं और देखते हैं कि कैसे do not हटता है तो क्या फ़र्क पड़ रहा है हमारे वर्ब में, हमारे सेंटेंस में, और जब हम डज not हटाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा। देखिए मैंने लिखा I love music, subject verb object, love verb की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म। अब आप बोलना चाहते हैं कि नहीं मैं तो म्यूज़िक को प्यार नहीं करता, तो आप क्या बोलेंगे, I do not love music. Do not हटाएंगे तो इस वर्ब पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ये वर्ब वापस आ गई ऐसे ही। लेकिन अगर मैं ऐसे लिखूं she loves music, इसका नेगेटिव बनेगा she does not, she does not love music, वह म्यूजिक से प्यार नहीं करती है। तो अगर मैं डज नॉट हटाता हूँ तो मुझे इस लव को वापस किसमें चेंज करना पड़ेगा, लव्स में, यानी एस ई एस लगाना पड़ता है। इसी प्रकार, इसी प्रकार एक चीज़ और हम समझ लेते हैं यहीं कहीं साथ के साथ कि जैसे राम किल्ड रावण, इसका नेगेटिव बनता है Ram did not kill Ravan. तो जब हम did not को हटाते हैं तो दी गई जो वर्ब है वो किसमें चेंज हो जाती है, वर्ब की सेकंड फॉर्म में चेंज हो जाती है। ये तीन चीज़ हमने सीखी है, ठीक है। वापस हम हमारे एग्जाम्पल्स की ओर आते हैं, ठीक है। हम एग्जाम्पल में पढ़ रहे थे कि सर यहाँ पर do not हट गया और लर्न बिल्कुल we one verb की फर्स्ट फॉर्म सही है। अच्छा सर नॉट क्यों हटाया, क्योंकि हमें पता है ये पहले से ही नॉट है, कंजंक्शन है नेगेटिव। आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक बार और देख लेते हैं, काम एक बार हो रहा है, बार बार हो रहा है। Unless you learn English, जब तक कि तुम अंग्रेजी सीख, सीखते नहीं हो, यानी अंग्रेजी सीखना, किसी भी चीज़ को सीखना, भाषा को सीखना, यानी क्या करना पड़ेगा, काम बार बार करना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। Unless the teachers, unless the teacher comes, जब तक कि टीचर नहीं आता है, nobody can go out of the class, कोई भी कक्षा से बाहर नहीं जा सकता, कोई भी कक्षा से बाहर नहीं जा सकता। अच्छा टीचर क्लास में कितनी बार आएगा ये आप बताएँ। अनलेस लगाया है जबकि ये काम बार बार होना चाहिए, जबकि काम कितनी बार हो रहा है ये एक बार। टीचर कम्स, जब तक कि टीचर नहीं आता है क्लास में, टीचर क्लास में कितनी बार आएगा, एक बार ही तो आएगा। इसलिए इस वाक्य में हमें अनलेस के स्थान पर किसका प्रयोग करना चाहिए था सर, अनटिल का प्रयोग करना चाहिए था। इस प्रकार से हम टिल, अनटिल और अनलेस को समझ सकते हैं। इस वीडियो को एक बार और देखिएगा। इस चैनल पर जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, इसको शेयर करें, ठीक है। इसके नोट्स बनाएं और अच्छे से पढ़ाई करें। Thank you so much.